Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं रिया चौहान, आपकी दोस्त और होस्ट फॉर Social Science। आज हम लोग आ चुके हैं चैप्टर नंबर 8 पे। मैडम यहाँ पे तो 8 एंड 9 मर्ज दिख रहा है, टाइम पास कर रहे हो या फिर हम्म, आलस कर रहे हो कि भैया दोनों चैप्टर अलग अलग बना दे तो एक में कर देते हैं, क्या ऐसा कुछ है? नहीं, ऐसा नहीं है। यहाँ इस चीज़ को मैं थोड़ा सा आपको क्लियर कर दूं कि 8 और 9 मर्ज होने का मतलब ये है कि पहले आपके जो History, मतलब जब भी आप ये वीडियो देख रहे हो तो समझ लेना कि History के जो चैप्टर्स हैं वो 11 चैप्टर्स थे और उसमें 8 और 9 जो चैप्टर्स हैं उनको मर्ज कर दिया गया रैशनलाइज सिलेबस में कि भैया अब आप क्या करो, 8 और 9 जो है वो दोनों को मर्ज करके एक ही चैप्टर मानो, है ना। अब वो उन्होंने पूरी प्रॉपर अभी पूरा ऐसा कंटेंट बनाया नहीं कि 8 और 9 मिलके जो है वो क्या वो करने वाले हैं। तो इसलिए हमने क्या किया कि अब बुक, बुक में उन्होंने 8 चैप्टर 9 चैप्टर अलग दे रखा है, लेकिन रैशनलाइज सिलेबस में उन्होंने बोला है कि 8 और 9 दोनों मर्ज हो चुका है, तो अपन ज़्यादा परेशान नहीं होते, अपन जो है वो 8 और 9 दोनों चैप्टर्स को मिक्स करके साथ में पढ़ लेते हैं, क्या जाता है मर्ज करके भी बनाएंगे तो वो पूरा एक ही चैप्टर बनाएंगे, है ना। तो अब आप जब भी देख रहे हो, हो सकता है कि ये सिंगल चैप्टर जब आप देख रहे हो बहुत बाद में अगर, तो वो आपको एक ही चैप्टर मिले, है ना। और अगर आप अभी देख रहे हो जब ये चैप्टर वीडियो रिलीज हुआ है तो टेंशन मतलब दोनों को मिला के साथ में पढ़ लो, है ना। प्रॉब्लम तो नहीं, मैं सारे वीडियोस में ऐसा बोल दूंगी आपको ताकि आपसे गड़बड़ ना हो, है ना। तो अब ये वाला जो पर्टिकुलर चैप्टर है इसमें क्या हो गया, हम जो एंशिएंट History की कहानी पढ़ रहे थे उसमें हमने शुरुआत कहाँ से की थी कि मिलियन ईयर्स पहले जब हम जानवरों के पीछे भाग रहे थे, पेड़ पौधों से पेड़ पत्तियां खा रहे थे, पेड़ पौधे हमने उगाना नहीं सीखे थे। धीरे धीरे करके समय बदला, हमने देखा कि घास उग रही है, घासों में से खाने लायक चीजें उग रही है जैसे वीट, बार्ले। तो हमने उसको ऑब्जर्व करना शुरू किया कि आखिर इसको उगने में कितना समय लगता है, क्या-क्या चीज़ें लगती है उगाने के लिए, है ना। जब हमने इसको ऑब्जर्व किया तो हमको समझ आया कि अरे यार इसका तो ध्यान रखना पड़ेगा। अब ध्यान कैसे रखें, हम तो जानवरों के पीछे पीछे भागते रहते हैं, जब तक तो यहाँ पे आके कोई भी इसको खा जाएगा या ये तो नष्ट हो जाएगी, तो चलो अब जानवरों के पीछे नहीं भागते, अब यही रुक के इसका ध्यान रखते हैं। 2-3 महीने, अब महीने अपन बोलते हैं वो पता नहीं उस पीरियड को क्या बोलते थे, नोबडी नोज, है ना। लंबा समय लगेगा ऐसा वो मान के चलते होंगे, ठीक है। वो उसकी देखरेख देखरेख करने के लिए वहां पे रुके, जानवरों के पीछे जाना उन्होंने बंद कर दिया, है ना। जाते तो फिर वापस लौट के आ जाते ऐसे थोड़े समय के लिए, ऐसा नहीं कि वहीं जाके बजाए। तो फिर धीरे धीरे उनको चीजें लगने लगी, है ना, जरूरत लगने लगी। अब जब रुकना है, ठहरना है, तो बारिश आएगी तो खुद को बचाना भी पड़ेगा। तो किसी ने जमीन को खोद के डक पिट हाउसेस बनाए, किसी ने पास ही में जो है वो गुफा दिखी तो उसको खोद के अपना शेल्टर बनाया। तो वो जो कहावत कही जाती है ना, necessity is the mother of invention, है ना, कि नेसेसिटी जो ज़रूरत लगती जाती है ना तो हम चीज़ों को इन्वेंट करते हैं। ऐसा नहीं कि हम एक दिन बैठे और सोचे चलो घर बना लेते हैं और घर बनाने लगे, ऐसा नहीं है। ज़रूरत पड़ी कि खुद को प्रोटेक्ट करना है, अब यहाँ पे रुकना है, घर बनाना है, तो फिर हमने क्या किया, पहले डक पिट हाउसेस बनाए, फिर केव्स में रहना शुरू किया, फिर उसके बाद में जो है वो हमने क्या करना शुरू किया, उसके बाद में जो है वो हमने देखा कि यार और बनाया जा सकता है, तो जो चारा है उससे फिर झोपड़ी बनाई होगी, फिर झोपड़ी में कुछ कमियां लगी होगी तो और दिमाग लगा के उसमें कुछ ऐड ऑन किया होगा, है ना। ऐसी चीज़ें जो है वो हमने करना शुरू कर दी, घर बनाने लगे। फिर उसके बाद में क्या होता है, धीरे धीरे जैसे समय आगे बढ़ने लगा, फिर हम बहुत सारी चीज़ें करने लगे, ठीक है। हमने देखा कि यार धीरे धीरे करके अब उनमें से लीडर्स बनने लगे हैं, जो समझदार हैं वो आगे आने लगे हैं, लोगों को प्रोटेक्ट करने लगे हैं। जानवरों को भी फिर हमने थोड़ा सा लाड़ प्यार से मारने के बजाय उन्हें लाड़ प्यार से रखने लगा, तो सबसे शुरुआत वाला जो है वो वाइल्ड एंसेस्टर ऑफ डॉग हमने रखना शुरू किया। फिर कुछ चैप्टर्स के बाद में हमने देखा कि अभी थोड़े सा टाइम पहले जब हमने आर्कियोलॉजिकल स्टडीज़ की, आज से कुछ अस्सी साल पहले हमने जो है वो थोड़ी आर्कियोलॉजिकल स्टडीज़ की, तो समझ आया कि डेढ़ सौ साल पहले तक जो है वो वहाँ पे इंडस वैली सिविलाइजेशन के कुछ न कुछ अंश थे, है ना। फिर जब हमने उसको स्टडी किया तो समझ में आया कि जब ब्रिटिशर्स आए तो उन्होंने वहाँ की ईंटें निकाल के बहुत सारी चीज़ों का प्रयोग कर लिया, लेकिन उसके पहले वहाँ पर जो है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन के बहुत सारे फुल प्रूफ थे, आज भी है, लेकिन उस समय पे तो और ईंटें जो है वो लगी होंगी, उन ईंटों को फिर इन्होंने ब्रिटिशर्स ने यूज़ कर लिया। हमने स्टडी की तो पता चला कि पूरी की पूरी स्ट्रीट लाइट्स, लैम्प्स, लाइट्स तो नहीं, लैम्प वगैरह तो नहीं, स्ट्रीट जो है वो होती है वो प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम, घर एक एक दो दो मंजिल के लोगों ने बनाने जो है वो शुरू कर दिए थे उस समय पे एकदम प्रॉपर तरीके से, ठीक है। फिर हमने देखा कि बहुत सारे एविडेंसेस हमको ऐसे भी मिले, है ना, हमने केव्स में खुदी हुई लेटर्स देखे या फिर खुदी हुई पेंटिंग्स देखी या फिर खुदी हुई ड्राइंग्स देखी, जिससे हमको समझ में आया कि लोग गाय ढोर चराने लगे थे। लोग हमने जब उन जगहों को खोदा तो उसमें से हमें पॉट्स मिले, तो पॉट्स कुछ मटेरियल के मिले, उन पॉट्स में से कुछ सामान मिले, बरियल साइट्स हमको मिली उस समय की। तो बहुत सारी चीज़ें लोग करने लगे थे। फिर धीरे धीरे करके जो है वो लीडर्स बनने लगे, लीडर्स के बाद में वो राजा बनने लगे, जनपद बनने लगे, जनपद से महाजनपद बनने लगे, महाजनपद से फिर मौर्यन एम्पायर जैसे बड़े बड़े साम्राज्य खड़े होने लगे, है ना। ये सारी चीजें हमने जो है वो पढ़ी थी। फिर यही समझ आया कि उसके बाद में ऐसा समय भी आया जब कुछ लोग जो है वो सोच रहे थे कि आखिर ये जिंदगी क्या है, है ना, ये कुछ सवाल है या आत्मा क्या है, ब्रह्मांड क्या है, इन सवालों के जवाब जो है वो लोगों ने निकालना शुरू किए। तो ऐसे में प्रोमिनेंट लोग निकल कर आए, जैसे कि गौतम बुद्ध, वर्धमान महावीरा, जिन्होंने जैनिज्म और बुद्धिज्म का जो है वो उसकी शुरुआत की, है ना, और लोगों को सिखाया कि आखिर कैसे जीना चाहिए, कैसे सही सलीका है, लोगों को राह दिखाई, समझदारी उन्होंने पहले तो खुद खूब समय तक मेडिटेट किया, फिर उसके बाद में समझदारी जो है वो लोगों के अंदर फैलाई। इन सारी चीज़ों के भी एविडेंसेस जो है वो हमको मिले हैं, हमको किताबें मिली है, लिखे हुए मैन्यूस्क्रिप्ट्स हमको मिले हैं, ठीक है। फिर उसके बाद में हमने देखा कि अब जो वो राज्य थे, साम्राज्य थे, वो और बड़े होने लगे। राजा जो है वो अब जैसे हम टीवी पे जो राजा महाराजा देखते हैं वैसे होने लगे, अपनी रॉयल्टी बढ़ाने लगे, आर्मीज रखने लगे, सोल्जर्स रखने लगे, वॉर लड़ने लगे, है ना, अश्वमेध यज्ञ करके बड़े बड़े राजा होने लगे, है ना।
और फोर्टिफाई करने लगे अपने एरियाज को, ठीक है, महल महल बनाने लगे। तो इन सारी चीज़ों को और अच्छे से करने के लिए टैक्स लेना शुरू कर दिया लोगों से। फिर टैक्स जो लेते थे पहले जिम्मेदारी से लेने लगे, फिर ट्रिब्यूट लेने लगे, ज़बरदस्ती लेने लगे। तो बहुत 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 सारी चीज़ें जो है वो होने लगी। अब अगर हम इस चैप्टर पे फाइनली बात कर सकते थे, हमने जो है वो एक बार वन शॉट रिवीजन इसके बाद में आपको मिलेगा, तो उसमें मैं आपको बताऊंगी पूरे चैप्टर में आखिर क्या क्या चीज़ें हैं, हमको पेंटिंग्स, ड्राइंग्स से हमने क्या क्या चीज़ें देखी है ना, फिर राजा जो है वो किस तरीके के बड़े बड़े साम्राज्य और कौन से होने लगे, ये सब भी पूरा वन शॉट रिवीजन में आपको मिल जाएगा। टॉपिक वाइज वीडियोस आपके लिए ऑलरेडी कंप्लीटेड है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, क्योंकि ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो सब्जेक्टिव हैं, आपको एग्जाम में लिखित एग्जाम जो होती है उसके अंदर आ सकते हैं। तो कैसे आंसर देना है, कैसे पॉइंट्स बनाना है, क्वेश्चन को पढ़ के क्या समझना है, क्या जवाब देना है, ये सब मैं आपको पूरा इस वीडियो में बताऊंगी, जैसे मैंने सारे चैप्टर्स के लिए भी बना बताया है। तो अगर आपको पुराने चैप्टर्स में भी किसी में कोई डाउट है तो आप बिल्कुल बिना झिझक के रिया मैम डाल के चैप्टर का नाम आप उन चैप्टर्स को सर्च कर सकते हो। क्लियर? बात करें पहले क्वेश्चन की। पहले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, discuss the northern black polished ware और NBP ware of the early centuries of ancient India. तो northern northern black polish ware जो है ये क्या है, ये क्या है, इसके बारे में आप कुछ डिस्कस करो। नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश वेयर को एनबीपी मतलब वो नॉर्दर्न का एन, ब्लैक का बी, पॉलिश्ड का पी और वेयर आगे लिख के ऐसे भी आपसे पूछ सकते हैं। तो आपको मतलब कुछ कुल मिला के इसकी कुछ क्वालिटीज क्या है ये सब आपको अपने आंसर के अंदर बताना पड़ेगा। तो देखो क्या हुआ ना कि हमको जब चीज़ों के बारे में पता चला कि बहुत सारी चीज़ें एग्जिस्ट किया करती थी, तो हमने बहुत सारी आर्कियोलॉजिकल साइट्स पे खुदाई करना शुरू की है ना, वहाँ पे चीज़ें ढूंढना शुरू किया कि हाँ क्या मिल सकता है और क्या मिल सकता है, क्योंकि पुराने लोग जो है वो गाड़ गाड़ के भी चीज़ें गए थे है ना, कहीं बरियल साइट मिल जाए या फिर कहा जाए तो कुछ गाड़ा हो किसी ने है ना, कोई पॉट गाड़ा हो या कोई सामान गाड़ा हो तो वो हमको मिल जाए, हमें समझ आए कि इस, इस तरीके की चीज़ें जो है वो यूज़ की जाती थी उस समय पे। तो हमको जो है वो नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर के सामान भी वहाँ पे मिले है ना। तो आपको क्या लिखना है, वी हैव और archaeological evidences for crafts of ancient India. पुराने समय, एंशिएंट इंडिया मतलब पुराने भारत है ना, जो भूतपूर्व जो हमारा भारत था उसके हमको एविडेंसेस मिले हैं कि किस किस तरीके का सामान बनाया जाता था उस समय पे, उसके एविडेंसेस यानी कि सबूत हमको मिले हैं। कैसे मिले हैं, इसमें एक्सट्रीमली फाइन पॉटरी आती है, है ना, पॉटरी जिसे हम जो पॉट्स बनाते हैं, तो हमको ब्लैक पॉट्स मिले हैं, हमको कलरफुल पॉट्स मिले हैं, हमको अर्दन पॉट्स मिले हैं, बहुत सारे पॉट्स मिले। ऐसे में एक और तरीके की पॉटरी हमको मिली जिसको कहा जा, हमने नाम दिया नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर। अच्छा, अब आप नाम से ही समझ सकते हो इसको, है ना, कि ये नॉर्दर्न पार्ट्स ऑफ इंडिया में मिला, मिला। मतलब हमने जब नॉर्दर्न पार्ट्स ऑफ इंडिया खंगाले ना, जो ऊपरी हिस्सा है इंडिया का, नॉर्थ वाला हिस्सा है, उसमें हमको देखने को मिला, तो हमें समझ आ गया कि वहाँ के लोग ज़्यादा बनाते होंगे, क्योंकि ये इस तरीके का जो मटेरियल है ये हमको सदर्न हिस्से में या फिर सेंट्रल हिस्से में कहीं पे भी नहीं मिला है ना। जो आर्कियोलॉजिकल साइट्स नॉर्दर्न हिस्से में थी वहाँ पे हमको ये ज़्यादातर देखने को मिला। और ऐसे एविडेंसेस ये भी है कि शुरुआत में जो लोग बसे ना, जो शुरुआत में भारत में बसे, वो अधिकतर नॉर्दर्न हिस्से में ही रहा करते थे। वो पहाड़ों वाली साइड में नॉर्दर्न हिस्सा जो था हमारा वहीं पे, क्योंकि आते नॉर्थ वेस्ट से थे, इधर खुला वाला हिस्सा तो यही था, नीचे तो जो है वो समुद्र था, इधर वाले में पहाड़ ही पहाड़ थे, तो आने का कोई रास्ता था नहीं। तो लोग जो है वो अधिकतर आए, शुरुआती इंडियंस जो बसे वो भी इधर से ही आए, वहीं पे बसे, और जैसे उनको पानी की नदियाँ जो कुछ दिखी वहाँ पे उन्होंने रहना जो है वो शुरू कर दिया था। पानी की नदियों के आसपास ही रहेंगे ना, पहले तो हैंडपम्प नहीं हुआ करते थे <laughs> कि वहाँ पे से कहीं से पानी निकाल दें, तो नदियों के पास में रहते थे, तो जैसे ही घुसते तो इधर इधर नदन वाले हिस्से में काफ़ी सारी नदियाँ थी, तो वहाँ पे ही हमको एविडेंसेस मिले। और ये जो नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर है, इस तरीके की पॉटरी हमको नॉर्दर्न इंडिया में ही देखने को मिली है ना, बाकी और कहीं पे देखने को नहीं मिली। तो इसका नाम जो है ये कहाँ से, पहली बात तो ये लिख दो कि ऐसी पॉटरीज, मतलब बहुत सारे आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस हमको मिले, बहुत सारी पॉटरीज भी हमको मिली, जिसमें से एक तरीके की पॉटरी जो थी वो कौन सी थी, नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर, और जिसको एनबीपी कहा जाता है शॉर्ट फॉर्म में। ये भी आप बता दो कि यहाँ पे आपने जो दो नाम लिखे हैं यहाँ पे, ये इसी का शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। जो नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर था उसका नाम जो है वो कहाँ से मिला है कि generally northern part of subcontinent में ही देखने को हमको मिला है। नाम कहाँ से मिला है तो भैया नॉर्दर्न हम बोलते हैं इसीलिए ना, आगे साउथ में मिलता तो सदर्न बोलते <laughs> ठीक है, ऊपर हमको नॉर्दर्न हिस्से में मिला है इसलिए हम उसको नॉर्दर्न कह रहे हैं। It is usually black in colour and has a fine sheen, sheen मतलब शाइन, ठीक है। तो नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर है ना, तो वेयर तो अपनी पॉटरी जैसा सामान हो जाता है। नदन मतलब नदन हिस्से में मिला है, ब्लैक मतलब ब्लैक कलर का है, और पॉलिश्ड है मतलब शाइनिंग है। तो बस वही डिटेल्स आप इसके अंदर डाल दो, डाल दो, क्या दिक्कत है। तो बस ये आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। मतलब आंसर लिखना आपको ऐसे आना चाहिए कि भले आपको एग्जैक्ट आंसर उसका नहीं पता हो, लेकिन शब्द को तोड़ के आप समझ जाओ कि ये कैसा कुछ होगा, छोड़ के मत आओ कोई सा भी आंसर। क्लियर है, लिख लोगे। अगले प्रश्न पे आ जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आ जाता है आपके सामने, ये रहा। व्हाट आर जटाकास? जटाकास क्या होते हैं? तो जटाका स्टोरीज होती हैं। क्या होती है? जटाका स्टोरीज। आपने बचपन में, मतलब मैंने तो सुना था, अब आपके बचपन में पता नहीं आप लोग सुन रहे हो कि नहीं सुन रहे हो, जटाका स्टोरीज आप मतलब बहुत सारे सीरियल भी बने हैं इवन जटाका स्टोरीज पे, ठीक है। तो मतलब बहुत सारी जो स्टोरीज है ना उनको कंबाइन कर दिया गया है और उसको जो है वो जटाका स्टोरीज नाम दे दिया है या जटाका टेल्स नाम दे दिया है, ठीक है। तो जटाकास क्या है? स्टोरीज है that were probably Compose by ordinary people and then written down and preserved in Buddhist monks. तो, uh, प्रिजर्व्ड बाय बुद्धिस्ट मॉन्क्स। तो देखो हुआ क्या, जैसे अब, अब आज का ज़माना है, है ना, तो इसमें अपनी कुछ कहानियां हैं, कुछ हम देखते हैं, बहुत सारे ऑथर्स अपनी कहानियां लिखते हैं, हम कुछ देखते हैं, सोचते हैं, उनको लिख देते हैं, है ना। तो ये क्या हो गई, ये कहानियाँ हो गई, ठीक है। तो अब ऐसे ही पुराने समय में फ्लैशबैक में चले जाओ, मतलब मेरे को एक पुराने, पुराने ज़माने में ब्लैक एंड व्हाइट में एक महिला की तरह आप देखो, है ना, कि उस समय में भी क्या हो रहा है कि बहुत सारी कहानियाँ, कहानियाँ जो है वो लोगों सु-, लोग सुना रहे हैं। अब उसको लिख दिया, मतलब लिख दिया मतलब कहीं ना कहीं कंपोज कर दिया या बना दिया, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या हुआ कि जैसे जैसे मैन्यूस्क्रिप्ट्स होने लगी तो या तो पत्ते पे लिख दिया या पत्थर पे लिख दिया या कैसे भी लिख दिया, उनको लिख दिया। फिर पत-, पत्तों पे लिखा है तो पत्ते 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 पे लिख लिख के लिख लिख के क्या कर दी, उसकी बुक जैसी बना दी, ठीक है। फिर एक कहानी, दो कहानी, तीन कहानी, चार कहानी, पांच कहानी, ऐसे सौ कहानी, ऐसे करके उनको क्या कर दिया, कंबाइन कर दिया गया और बुद्धिस्ट मॉन्क्स के द्वारा क्या कर दिया, उनको प्रिजर्व कर दिया। अब बुद्धिस्ट मॉन्क्स के द्वारा ही क्यों प्रिजर्व किया, क्योंकि याद करो थोड़ा सा फ्लैशबैक में चलो, जब हमने पढ़ा था बुद्धिज्म के बारे में, जैनिज्म के बारे में, तो लोगों ने क्या किया, घर छोड़े, घर छोड़ के वो कहाँ पे रहने लगे, मॉन्क बन के मोनेस्ट्रीज में रहने लगे, है ना, या फिर विहारा में रहने लगे। अब जब वो रहने लगे तो दिन भर अपना मेडिटेशन करते, खाते, है ना, और दक्षिणा मांगते, उसके बाद में वापस आते। तो कुछ न कुछ लीजर टाइम में किया करते थे। मैंने बताया कि कुछ लोग गान, सॉन्ग कंपोज किया करते थे, कहानियाँ लिखा करते थे। तो ये वही कहानियाँ हैं, है ना, मतलब उन्होंने सुनी होगी कहीं से वो कहानियाँ, उन कहानियों को लिख दिया, फिर उनको प्रिजर्व करके जो है वो रख दिया, है ना, कहीं पे रख दिया, फिर वो मिली, फिर है ना, ऐसे करके। तो जटाका जो है वो स्टोरीज है। अब जटाका स्टोरीज एक स्टोरी नहीं है, जटाका स्टोरीज बहुत सारी स्टोरीज है जिनको मर्ज कर दिया गया है, मतलब मिला दिया गया है, मतलब एक के बाद एक। जैसे आपकी इंग्लिश की बुक है, है ना, तो इंग्लिश की बुक का कुछ नाम है आपका, है ना, उसके अंदर एक चैप्टर, दो चैप्टर, तीन चैप्टर, बहुत सारे चैप्टर्स हैं, हर चैप्टर में अपनी अपनी एक कहानी है, है ना। तो उसको इंग्लिश की बुक का जो आप नाम देते थे, तो ऐसे ये समझ लो एक किताब का नाम है, ऐसे समझ लो आप, समझ गए कि नहीं, ठीक है। अगले पे आ जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Discuss in a short paragraph iron tools and agriculture. एक शॉर्ट पैराग्राफ में आयरन टूल्स और एग्रीकल्चर के बारे में डिस्कस करो। तो आयरन टूल्स और एग्रीकल्चर का एक अलग ही रिश्ता है, ठीक है। जैसे कि अगर हम एग्रीकल्चर की हम बात करें, ठीक है, we generally take the use of iron for granted today. In fact different types of things made of iron are a part of our daily life. आज के बारे में अगर हम बात करें तो आज तो लोहा ऐसा है कि हाँ, हमको हर जगह पर दिखता है, लेकिन पुराने समय की बात करें तो तब हर जगह पर लोहा नहीं हुआ करता था, ना कि बहुत ज़्यादा, बहुत शुरुआत की बात करें तो बहुत ज़्यादा वैसा यूज़ नहीं होता था, लेकिन फिर धीरे धीरे हम उसको यूज़ करने लगे थे, है ना। आयरन का यूज़ जो है वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में करीब तीन हज़ार, आज से तीन हज़ार साल पहले आयरन का यूज़ जो है वो इंडिया के सब कॉन्टिनेंट में शुरू हुआ, है ना। कुछ लार्जेस्ट कलेक्शन ऑफ आयरन और वेपन जो है वो हमको मेगालिथिक बरियर्स में मिले। मेगालिथिक बरियर्स मतलब वो जो बड़े बड़े स्टोन बुल्डर्स वाले बरियर्स थे ना, उसके अंदर मेगालिथ्स मैंने आपको बताया था, बड़े बड़े बुल्डर्स। और हमने एक और टर्म भी यूज की है मेगालिथ की, बताओ मेरे को आप, पेलोलिथिक, मीजोलिथिक, नियोलिथिक, फिर उसी में हमने एक जगह मेगालिथ भी बोला क्योंकि वहां पर हमको बड़े बड़े स्टोन बुल्डर्स देखने को मिले थे, है ना। मेगालिथ मतलब लिथ मतलब स्टोन होता है, मेगा मतलब बड़ा, है ना। तो सिर्फ जो वो बरियल्स थे जो मेगालिथ के द्वारा बने गए थे, उन बरियल्स में हमको स्टोन टूल्स काफी ज्यादा मिले, मतलब लोगों के साथ में स्टोन टूल्स को बरी कर दिया गया था। फिर जब हमने खुदाई की ना तो हमको दिखे कि ये बड़े बड़े बरियल्स हैं और इनके अंदर स्टोन टूल्स हमको मिले, मतलब उस समय के हैं स्टोन टूल्स, है ना। There are evidences for the growing use of iron tools. Evidence है कि पहले बहुत कम यूज होता था, फिर धीरे धीरे बहुत ज्यादा यूज होने लगा, है ना। इसमें एविडेंस क्या है, क्या हमको सबूत क्या मिले हैं, तो आप इसमें लिख सकते हो it includes access for clearing the land and ploughshare was useful for increasing agriculture product. जाहिर सी बात है कि हमको जो सामान मिले, यहाँ पे हमको क्या लिखना है, क्वेश्चन का हमेशा ध्यान रखना है कि सवाल में पूछा क्या है, तो हमको एक शॉर्ट नोट लिखना है आयरन टूल और एग्रीकल्चर के ऊपर। तो आप इस कुल मिला के पूरे आंसर में क्या लिख सकते हो कि भैया आज तो हमारे लिए आयरन टूल काफी कॉमन है, हम हमारे एग्रीकल्चर में यूज करते हैं, लेकिन इंडिया में आयरन टूल का यूज करीब तीन हजार साल पहले शुरू हुआ। शुरुआत में कम यूज करते थे, फिर धीरे धीरे यूज जो है वो बढ़ता चले गया। हमको कैसे पता चला? हमको पता चला क्योंकि हमको मेगालिथ बरियल्स दिखे, बरियल्स के अंदर हमको स्टोन टूल्स दिखे। अब स्टोन टूल्स में ऐसा नहीं है कि कुछ मारने काटने की चीजें हमको दिखी, मारने काटने की चीजें जैसे कुछ तीखी निकोली चीजें, तीखी नुकीली चीजें भी हमको दिखी, <laughs> निकोली नहीं, नुकीली चीजें भी हमको दिखी, साथ में हमको कुल्हाड़ी जैसी बनी हुई चीजें दिखी, है ना। और जो खापचे होते हैं, मतलब वो जो खुरपियां होती है, मतलब जिससे कि सॉइल को ऊपर नीचे किया जाता है, या कहीं ना कहीं प्लो शेयर जैसे जो होते हैं, जिससे वो जो अपना प्लो होता है ना, प्लोइंग करने का, जैसे जिसको सॉइल को ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते हैं, ऐसे टूल्स हमको दिखे। तो जाहिर सी बात है इन टूल्स का और कहीं काम नहीं होना, इन टूल्स का काम खेती बाड़ी में ही होना है। तो एक, एक जुड़ाव था, एक कनेक्शन जरूर से था। तो ऐसे करके आप अपना आंसर जो है वो उसके अंदर फ्रेम कर सकते हो। ईजी है, सवाल समझ में आ गया तो जवाब भी लिख दिया। आप सोचो कि मैंने आप सवाल जवाब से घबराया मत करो। आप सोचो कि मैंने आपसे एक सवाल पूछा है कि अच्छा बताओ पुराने समय में आ, खेती और जो लोहे के सामान है इनका क्या रिलेशन था, तो आप क्या बोलोगे, भाई खेती करते थे लोग और लोहे के सामान से ज़्यादा अच्छे से खेती किया कर, कर पाते थे, है ना। लोगों ने सोचा कि लोहे का सामान है, मतलब लोहा मिल गया है, थोड़ा सा स्ट्रांग है, इसके अगर हम खुदाई करेंगे तो ये टूटेगा नहीं। भाई हो सकता है शुरुआत में उन्होंने किसी और सामान से ऐसे खोदना शुरू किया, उनको लगा हो कि कुछ स्ट्रांग मिल जाए जिससे ये खोदे जोर से तो ये टूटे ना, है ना, सामान ना टूटे, ठीक है। ज़्यादा जोर से लकड़ी को प्रेस किया और ऐसे निकाला तो लकड़ी तो टूट जाती है। फिर उन्होंने सोचा होगा कि यार कुछ ऐसा मिल जाए, खुदाई की होगी, लोहा मिला होगा, लोहे को ज्वाइन किया होगा, उससे चीज़ें बनाई होगी, ठीक है, फिर उसको एग्रीकल्चर में यूज़ किया होगा। समझ गए? बस वही चीज़ें आप यहाँ पर लिख दो। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं? नहीं है ना? अगले पे आ जाएं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, explain the meaning of the term Tamil Brahmi inscription. Tamil Brahmi inscriptions का मतलब क्या है? तो मैंने आपको पिछले वाले चैप्टर में बताया था कि ब्राह्मी जो है, जैसे कि ब्राह्मी एक क्या है, एक स्क्रिप्ट है। थोड़ा पेन पतला कर लें।
ब्राह्मी क्या है, एक स्क्रिप्ट है, ठीक है। अब शुरुआत के जो हमने चीजें लिखी हुई देखी ना, शुरुआत मतलब हमने जो केव्स में लिखावट देखी, जो पिलर्स पे लिखावट देखी, जो पत्थरों पे लिखावट देखी, उनको हमने देखा कि वो सब ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखी हुई थी, ठीक है। फिर ब्राह्मी स्क्रिप्ट के बाद में जैसे जो जो भी भाषाएं बनी, जैसे कि मान लो तमिल लैंग्वेज बनी, या फिर कहा जाए तो हिंदी बनी, है ना। जैसे अभी ये दो एग्जाम्पल हम ले लेते हैं। ओल्डेस्ट तमिल है, हिंदी जो है वो बहुत पुरानी भाषा है, हिंदी जो है वो देवनागरी से बनी है, मतलब देवनागरी भाषा आप समझ लो हिंदी को, है, देवनागरी लिपि समझ लो। तो अगर देखा जाए ना तो ये जो हम कहते हैं ब्राह्मी स्क्रिप्ट, तो जैसे ब्राह्मी में अगर मान लो ये क्या है, ये ब्राह्मी में इसको अ कहते हैं। अब अ अ शब्द जो है वो सब भाषा में यूज होता है, है ना। तो ये आया कहाँ से, अ शब्द की लिखावट कहाँ से आई, ब्राह्मी स्क्रिप्ट से। शुरुआत में ब्राह्मी स्क्रिप्ट में अ ऐसे लिखा जाता था, फिर तमिल स्क्रिप्ट में, तमिल स्क्रिप्ट तो नहीं कह सकते, तमिल भाषा में जब अ लिखा गया ना तो कहीं ना कहीं इसी से लिखा गया, इसी को मिला के, जैसे कि इसी को देखकर हिंदी भाषा में अ ऐसे लिखा गया। तो अब देखो इस, इसमें और अ में कितनी सिमिलैरिटी है कि एक डंडा है, फिर इसी को क्या कर दिया, ऐसे करके घुमा दिया, तो कहीं ना कहीं इसी को देखकर, इसी स्क्रिप्ट को देखकर जो है वो दूसरी लैंग्वेजेस बनी है। तो आप आंसर क्या लिख सकते हो, सेवरल, हाँ, several pieces of pottery have inscription in the early Brahmi script which was used to write Tamil. These are called the Tamil Brahmi inscriptions. तो हमने देखा कि जो पॉटरीज हमको मिली, जो सामान हमको मिले, खुदाई में जो सामान हमको निकले, वो जो है वो अर्ली ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखे थे, है ना। अर्ली ब्राह्मी स्क्रिप्ट उसके अंदर यूज किया गया था और उसी ब्राह्मी स्क्रिप्ट की मदद से तमिल भाषा भी लिखी गई, तो इसीलिए इसको तमिल ब्राह्मी इंस्क्रिप्शन भी कहा जाता है। बहुत सारे सामान में जो लिखे हुए इंस्क्रिप्शन है उनको तमिल ब्राह्मी इंस्क्रिप्शन कहा जाता है, ठीक है। समझ में आया, क्लियर है? ध्यान रखना, ब्राह्मी जो है वो स्क्रिप्ट है, तमिल जो है वो भाषा है, और तमिल भाषा की लिखावट जो है वो ब्राह्मी स्क्रिप्ट से आई है, और वही लिखावट बहुत सारे जो सदर्न इंडिया में पॉटरीज हैं या फिर जो पॉटरीज हमको मिली वो उसी लैंग्वेज में कहीं ना कहीं लिखी हुई है, लिखी हुई हमको बहुत सारी मिली, ठीक है, क्लियर है, बन जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आ जाए, which things and steps helped in increasing production to the man. तो क्या चीजें, क्या चीजों की मदद से जो आदमी है या जो व्यक्ति है वो प्रोडक्शन बढ़ा पाया, उपज जो है वो बढ़ा पाया। क्योंकि पहले तो हमने देखा घास उग रही है, घासों में से कुछ दाने उग रहे हैं, दाने अब वो तो बहुत कम होंगे ना जैसे समय बदला था, लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ, किन किन चीजों की मदद ली कि प्रोडक्शन बहुत ज्यादा बढ़ता चला गया आदमी का, है ना, मतलब उपज जो है वो बढ़ती चली गई। तो new tools and transplantation increased production, ये आपको जरूर से लिखना है कि मतलब जैसे उन्होंने देखा कि मिट्टी में जो है ये उगाया जा सकता है, है ना। अब उगाने के लिए किसी ने सोचा कि यार अगर इस, इसको मैं सॉइल को ये काटने के बाद में अगर थोड़ा पलट देता हूँ, है ना, ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर देता हूँ तो ये थोड़ी सी अच्छी हो जाएगी, वापस से फ्रेश हो जाएगी, फिर इसमें बीज बोऊंगा तो अच्छे से उगेगा। तो अब इसको अल्टू पलटू कैसे, थोड़ी सी सॉइल है तो हाथ से पलट दिया, है ना। अब हाथ से भी इंसान कब तक पलटेगा, नाखूनों में चीज़ें जाएंगी या फिर बहुत सारी चीज़ें होंगी ना, दिक्कत होंगी। तो किसी ने लकड़ी से पलटने की शुरुआत की होगी, फिर किसी को लगा होगा कि नहीं लकड़ी जो है वो टूट जाती है, लकड़ी में से फिर ये निकलता नहीं है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, तो कुछ स्ट्रॉन्ग चीज़ हो, है ना। तो फिर ऐसे आयरन मिला, आयरन मिलने के बाद में उसको, उसको धारदार बनाया, फिर धार से थोड़ा सा उसको और मोड़ा, फिर नए नए टूल्स लाते गए, है ना, नए नए टूल्स बनाते गए, ट्रांसप्लांटेशन भी ये करते गए, उसकी मदद से एग्रीकल्चर जो है उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा देखने को मिली। फिर धीरे धीरे करके उन्होंने इरिगेशन भी यूज़ किया, जैसे ऊपर के पानी से तो हो ही रहा है, अब मान लो कि अब ये समय आ गया है जिसमें इसको पानी चाहिए लेकिन ऊपर से पानी नहीं गिर रहा है, तो भैया टैंक से, है ना, वेल से, इनसे जो है वो पानी ले लेके इरिगेट करना शुरू किया, तो इससे भी प्रोडक्शन काफ़ी हद तक बढ़ा। साथ ही साथ में irrigation works that were built during this time around 600 BC included canals, wells, tanks, artificial lakes. धीरे धीरे करके इनको समझ आने लगी बहुत सारी चीज़ें कि हमको जो है वो पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अगर एग्रीकल्चर को अच्छा बनाना है तो, ठीक है। तो इन्होंने कैनाल्स, टेनाल्स क्या, कैनाल्स, वेल्स, टैंक्स सब कुछ जो है वो बनाना शुरू कर दिया, ठीक है। तो न्यू टूल्स किस किस, देखो अगर आपसे कोई भी पूछे या सवाल अगर आपको आ जाता है कि किन किन चीज़ों की मदद से एग्रीकल्चर जो है वो ग्रो हुआ शुरुआती दौर में, तो सबसे पहली बात तो नए नए टूल्स का यूज़ करना शुरू किया, प्लांट ट्रांसप्लांटेशन का यूज़ करना शुरू किया, इरिगेशन का यूज़ करना शुरू किया। और इरिगेशन में जो शुरुआती दौर में हमको इरिगेशन मिले, जिन चीज़ों से इरिगेशन करना शुरू किया था, तो उसमें टैंक्स, कैनाल्स, वेल्स हमको देखने को मिले, क्योंकि अराउंड इस समय पे 600 बीसी के अराउंड में जो हमने आर्कियोलॉजिकल साइट्स देखी वहाँ पे कुएं, टैंक और ये सब बने हुए हमको मिले, तो जाहिर सी बात है वो उसमें पानी स्टोर करते होंगे और उससे इरिगेट करते होंगे। क्लियर, समझ में आ गया है ना? आ जाएगा, बन जाएगा, दिक्कत तो नहीं है। अगले क्वेश्चन पे आ जाए। What do you mean by the term Sangam literature? Why are these called Sangam? आप संगम लिटरेचर से क्या समझते हैं और इसको संगम क्यों कहा जाता है, मतलब संगम ही क्यों कहा जाता है? देखो एक सिंपल सी चीज मैं आपको बताती हूँ। आपने इलाहाबाद, इलाहाबाद का संगम सुना है? संगम सुना है जिसमें क्या होता है, एक नदी इधर से आ रही है और एक नदी इधर से आ रही है, फिर ये दोनों जाके जो है वो यहाँ पे मिल जा रही है, जिसमें फिर भी स्टिल पानी जो है वो अलग अलग हमको दिखता है, दिखता है कि नहीं? तो इसको क्या कहा जाता है? संगम, मतलब दो नदियों का संगम, मतलब दो नदियों का मिलाप।
है ना, दो नदियों का मिलना मतलब संगम, रिवर संगम या नदियों का संगम मतलब नदियों का संगम। अब नदी रिवर होती है और संगम मतलब मिलना होता है, ठीक है। तो संगम लिटरेचर क्या होता है? अगर संगम लिटरेचर की अगर हम बात करें तो जो लिटरेचर है उनकी मर्जिंग है ना, जैसे कि तमिल में बहुत सारी कहानियां, फोक टेल्स बहुत सारी है, बहुत सारी, मतलब Tamil culture is a vast culture, तो उनकी बहुत सारी फोक टेल्स हैं, बहुत सारे लोकगीत हैं, सब कुछ है। अब उनको ऐसा क्या किया जाए, तब के लोगों ने सोचा कि ऐसा क्या किया जाए कि प्रिजर्व्ड रहे या आगे तक बचा रहे, तो उन सारे फोक टेल्स को, सारी कहानियों को, सबको जो है वो उन्होंने मर्ज कर दिया और उस पूरी मर्जिंग का क्या नाम दिया, संगम लिटरेचर। समझ गए? तो क्या लिखोगे, मीनिंग क्या होता है इसका? Some of the earliest works in Tamil are known as Sangam literature. Sangam literature होता क्या है? तो तमिल लैंग्वेज के, तमिल में लिखे गए या बोले गए जो शुरुआती दौर की काफ़ी सारी स्टोरीज थी, या फिर कहा जाए तो लिटरेचर में सब कुछ आ जाता है, जो अर्लीस्ट वर्क्स थे, इन टेक्स्ट को कंपोज किया गया था करीब दो, दो हज़ार तीन सौ साल पहले, है ना। तो इनको सबको जो है वो मर्ज करके क्या बनाया गया, संगम लिटरेचर बनाया गया। अब इसको संगम क्यों कहा जाता है? ये टेक्स्ट संगम इसलिए कहे जाते हैं क्योंकि ये कंपोज किए गए, फिर कंपाइल किए गए इन असेंबलीज। असेंबलीज मतलब संगम, वही जुड़ना। कंपाइल किया गया of poets that were held in the city of Madurai, ठीक है। तो जो भी पोएट्स के जो वर्क थे, पहले तो ये अलग अलग वर्क्स थे, ठीक है, ये लिटरेचर था, संगम शब्द अभी हटा दो, ये लिटरेचर था, अलग अलग वर्ड्स। फिर इनको क्या किया गया, इनको कंपाइल कर दिया गया। इनको जब कंपाइल कर दिया गया तो कलेक्टिवली इसको क्या बोले, संगम लिटरेचर। जैसे कि क्या एग्जाम्पल दूं, एग्जाम्पल देने की क्या जरूरत है यार, समझ गए ना तुम लोग, समझ गए ना। संगम मतलब कंपाइलेशन, असेंबल कर दिया गया, उसको इकट्ठा करके मिला दिया गया, ठीक है। तो इसलिए इन्होंने इसका नाम संगम रख दिया। कुछ और नाम भी रख सकते थे संगम के अलावा, असेंबल्ड लिटरेचर भी बोल सकते बोल सकते थे, पर इन्होंने संगम नाम रखना प्रेफर किया, ठीक है, ठीक है, है ना। ऐसा डाउट मत लाना अपने दिमाग में कि मैडम संगम ही क्यों, तो संगम ही क्यों मतलब उनके दिमाग में आया संगम तो उन्होंने संगम बोल दिया। संगम को आप असेंबली बोल दो, कंपाइल्ड लिटरेचर बोल दो, कुछ भी बोल दो, ठीक है। अब रिया नाम क्यों रखा, तो अच्छा लगा, याद आया माँ बाप को तो रख दिया नाम रिया, <laughs> ठीक है। तो नाम रखने का कोई कारण नहीं है, पर कारण बेसिकली ये है कि संगम उन्होंने इसलिए रखा क्योंकि ये मिला हुआ था, सब सब चीज को मिलाया गया था। अब मिलाने के जो भी सिनोनिम पर्यायवाची हो सकते हैं, इन्होंने सोचे होंगे संगम लगा, संगम नाम रख दिया, ठीक है, क्लियर है। अगले पे आ जाए। अब आने वाली है हमको छींक, और जैसे ही बोलो कि आने वाली है हमको छींक, तो छींक चली जाती है, आती ही नहीं है फिर। Discuss the scene of a smith shop. Smith shop की, की स्मिथ की शॉप का जो सीन था वो हमको यहाँ पे डिस्क्राइब करना है, तो आपकी बुक में दिया हुआ है। At the shop of the smith we can see a small bench on which tools are laid ready for sale, है ना। We can also see a bright fire burning and two men heating and beating metal rods into the shape. It is generally very hot and noisy and yet it is fascinating to watch what is happening. तो वो जो स्मिथ शॉप की जो आपको पूरी कहानी दी हुई है ना चैप्टर के अंदर, वही आपको यहाँ पे डिस्क्राइब करनी है। आपके दिमाग में जो आ रहा है उस कहानी के बारे में वो आप यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है, क्लियर है। ऐसे क्वेश्चन तो बहुत ईजी क्वेश्चन होते हैं, ऐसे क्वेश्चन आ जाए तो हमारी बल्ले बल्ले हो जाए, है कि नहीं। अगले पे आ जाए, discuss in a short paragraph iron tools and agriculture. Iron tools और एग्रीकल्चर के बारे में एक शॉर्ट पैराग्राफ में डिस्कस करना है। क्या डिस्कस करें, चलो कर लेते हैं। ये तो हम कर चुके हैं ना। We generally take the use of iron for granted today, है ना। पीछे क्या क्या, हाँ हाँ कोई बात नहीं, चलता है, ठीक है। नेक्स्ट पे आ जाते हैं। What do you understand by the term punch marked coins, explain in brief. Punch mark coins जो है, आ, अच्छा ये इसका हम ऐसा कर सकते हैं कि मान लो अगर आयरन टूल्स और एग्रीकल्चर का 2 नंबर में आ गया या 3 नंबर में आ गया, तो 3 नंबर में आ गया तो जो हमने पढ़ा था उतना लिख देना, और 2 नंबर में अगर ये क्वेश्चन आता है तो आप ये वाले जो लास्ट लाइन है ना ये आप लिख सकते हो, ठीक है। 2 नंबर में आया तो इतना आपका जो है वो सफिशिएंट है। What do you understand by the term punch mark coins? बहुत ही अच्छा सवाल है ये कि पंच मार्क कॉइन्स से आप क्या समझते हो। तो देखो इसमें आप क्या लिखो ना कि मैं आपको सिंपल सा मीनिंग बता देती हूँ पंच मार्क कॉइन्स का। मतलब कॉइन्स को पंच करके उनके ऊपर मार्किंग कर दी तो वो पंच मार्क कॉइन्स कहे जाने लगे। बस यही चीज आपको क्या करनी है, इसके अंदर लिख देनी है। आर्कियोलॉजिकल, आर्कियोलॉजिस्ट जो थे उनको एविडेंसेस मिले बहुत सालों पहले के कि कॉइन्स जो है वो एंशिएंट पीरियड में एंशिएंट इंडिया में शुरू हो गए थे। मतलब लोगों ने <coughs> सॉरी गॉड ब्लेस मी, <laughs> ठीक है, तो एंशिएंट मतलब ऐसे हमको एविडेंसेस मिले कि एंशिएंट इंडिया में, पुराने भूतपूर्व भारत में कॉइन्स जो है वो लोगों ने शुरू कर दिए थे कि मतलब कॉइन्स के बदले वो क्या करेंगे, सामान लाना देना जो है वो शुरू कर दिया था। हालाँकि ऐसा नहीं था जैसे आज जो है वो हमारे यहाँ पे एक ही करेंसी चलती है जो पूरे भारत में चलती है, ठीक है, लेकिन ऐसा उस समय पे नहीं था। हर रीजन के अपने अपने कॉइन्स देखने को मिले, हर राजा के अपने अपने कॉइन्स देखने को मिले, ऐसा क्योंकि अलग स्थिति थी ना उस समय पे, सिर्फ कोई पूरे भारत का प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर नहीं हुआ करता था, नहीं कॉन्स्टिट्यूशन हुआ करता था। तो उस समय पे कॉइन्स जो है वो अपने अपने रीजन के, अलग अलग रीजन के हमको देखने को मिलते थे। The earliest coins which were in use for about 500 years were punch mark coins, है ना। करीब 500 साल तक जो कॉइन्स चले है ना, उनको पंच मार्क कॉइन्स कहा जाता है। वो काफ़ी सारे पंच मार्क कॉइन्स हमको देखने को मिले आर्कियोलॉजिकल साइट्स पे। They have been given this name because the design were punched on the metal, silver और कॉपर, है ना। ये नाम पंच मार्क कॉइन्स इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो सिल्वर और मेटल जो होते हैं उनको पंच करके उनके ऊपर मार्किंग कर दी गई है ना, इसलिए वो पंच मार्क कॉइन्स कहे जाने लगे। क्लियर? ठीक है, अगले पे आ जाए। Explain in brief the role और function of the shrenis in the Mauryan age. Mauryan age में श्रेणीज का क्या फंक्शन था, है ना। तो देखो श्रेणीज की तो हमने पूरे जो है वो चैप्टर के अंदर आपने डिस्कस किया, आपको पता भी है। वो पेज के ऊपर एक लास्ट ऐसा वाला पैराग्राफ दे रखा है, मतलब उस पेज पे लास्ट वाला पैराग्राफ है, तो उसमें से बताया हुआ है कि लोगों ने श्रेणीज बनाना शुरू कर दी थी। श्रेणीज मतलब ग्रुप्स बनाना शुरू कर दी थी। तो श्रेणी का एक बेसिक मतलब जो है वो बताया गया है कि ग्रुप्स बनाने शुरू कर दिए थे। अब श्रेणीज अलग अलग लोग थे, क्राफ्टमैन्स की श्रेणीज थी, मर्चेंट्स की श्रेणीज थी, जो अलग अलग काम किया करती थी। वही आपको यहाँ पे इन डिटेल एक्सप्लेन कर देना है, है ना। तो बहुत सारे क्राफ्ट पर्सन और मर्चेंट्स जो है उन्होंने एसोसिएशन, एसोसिएशन बना, एसोसिएशंस बना लिए थे जिनको श्रेणीज कहा जाता था। श्रेणीज, क्राफ्ट पर्सन की जो श्रेणीज थी वो ट्रेनिंग प्रोवाइड करती थी, रॉ मटेरियल देती थी और फिनिश प्रोडक्ट को क्या करती थी, डिस्ट्रीब्यूट करती थी। मर्चेंट्स की जो श्रेणीज, श्रेणीज थी वो ट्रेड ऑर्गेनाइज करती थी, ठीक है। जो ये श्रेणीज थी ये मिलकर बैंक्स भी इन्होंने बनाए थे, जहाँ पर रिच वुमेन और मैन और वुमेन क्या करते थे, अपना पैसा जो है वो डिपॉजिट कर देते थे, फिर जिसको जरूरत लगती थी वो पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए लेते थे और वापस दे देते थे। ऐसा ये ग्रुप्स में बैंक मतलब ऐसा नहीं कि एक मल्टी बना दी या एक बिल्डिंग बना दी और वहां पे उसको बैंक नाम दे दिया, ऐसा नहीं। बैंक का मतलब क्या है, जहाँ पे आप पैसा डिपॉजिट कर सकते हो, थोड़े समय के लिए ले सकते हो, इसको हम बैंक कहते हैं। तो इसी बैंक जो है वो बना दिए गए थे। मतलब उन्होंने ऐसा बैंक नाम लिख के बैंक नहीं बनाया था, पर जिनको जैसी प्रोसेस को हम आज बैंकिंग सिस्टम कहते हैं या बैंक कहते हैं, ऐसा उन्होंने अपने बीच में उस ग्रुप में कर रखा था, ठीक है। This was invested and part of the interest was return और used to support religious institution such as monastery, monasteries, है ना। तो जो मोनास्ट्रीज में पैसा लगता था ये लोग सपोर्ट करते थे, दान धर्म के लिए मॉन्क्स वगैरह को दिया करते थे। तो ये रिटर्न जो आता था, इसके ऊपर जो इंटरेस्ट आता था, है ना, उसको इन्वेस्ट करते थे और जो रिटर्न का जो कुछ भी रहता था हिस्सा उसको मोनास्ट्रीज वगैरह में लगाते थे ताकि जो मॉन्क्स है उनकी मदद हो सके। तो ये जो है वो पूरी ओवरऑल श्रेणी के बारे में हमने चैप्टर के अंदर पढ़ा है, ठीक है। समझ में आ गया, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, क्लियर है, है ना। अब इसी चैप्टर के आपको जो है वो MCQs, NCERT solution, one shot revision भी आगे मिल जाएगा, बिल्कुल भी चिंता मत करना, अच्छे से देख लेना और समझ लेना। अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। क्यों सब्सक्राइब करें मैडम? सब्सक्राइब इसलिए करना है क्योंकि ये जो सारे के सारे आपको कोर्सेज दिख रहे हैं ना, ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट है Magnet Brains पे। ये जो मैं पढ़ा रही हूँ वीडियो भी आप इसलिए देख पा रहे हो क्योंकि हमने आपसे कोई पैसा नहीं लिया है और हम लेना भी नहीं चाहते। क्यों?
क्योंकि एजुकेशन, शिक्षा जो है वो सबका जन्मसिद्ध अधिकार है। आप आराम से बैठो, खूब अच्छे से पढ़ाई करो, कभी भी ऐसा नहीं लगना कि पैसे होते तो ऐसा कर लेता वैसा पढ़ लेता, नहीं। Magnet Brains के सारे टीचर्स आपके लिए 24/7 अवेलेबल है। बिल्कुल आप कोई भी हेल्प चाहो कमेंट सेक्शन में मांग सकते हो, कोई भी दिक्कत हो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, आपके लिए उसके ऊपर भी एक पूरी पूरी वीडियो तैयार हो जाएगी। अच्छे से बस पढ़ाई करना, खूब अच्छे से अपने भाई बहन दोस्त जिनको किसी भी कोर्स की ज़रूरत है चैनल पे आओ, अच्छे से पढ़ाई करो, मस्त और एक्सेल करो खूब बढ़िया से, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में।